सो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे 29 फीट बाई 36 फीट का शानदार House plan. तो यहीं पे पहले देखिए यहीं पे फ्रंट साइड है इस तरफ, तो यहीं पे सीट आउट रखा गया है स्टेयर के बाद। यहीं पे इसके बाद यहीं पे ड्राइंग रूम बड़ा सा, और यहीं पे डाइनिंग हॉल, और लेफ्ट में एक बेडरूम, यहीं पे कॉमन टॉयलेट, तो यहीं पे अटैच टॉयलेट, यहीं पे बेडरूम, यहीं पे god room और यहीं पे किचन। तो दो बेडरूम, दो टॉयलेट, एक किचन, एक god room, एक डाइनिंग, ड्राइंग, सीट आउट और यहीं पे स्टेयर प्रोवाइड किया गया है। तो आज का Plan बहुत ही शानदार Plan होने वाला है दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप है फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, और वीडियो का एंड में अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज का Plan स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं यहीं पे नंबर ऑफ कॉलम, तो रेड मार्क करके हमने कॉलम का Design किया, रेड कलर कर दिया कॉलम को ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहीं पे कॉलम लेआउट यहीं पे पहले आपको दिखाएंगे। देखिए इस तरफ कॉलम आपको क्रिएट करना है, इस तरफ, इस तरफ। तो टोटल आपको 14 नंबर कॉलम यहीं पे प्रोवाइड करना है। तो देख सकते हैं इस तरफ कॉलम आएगा, इस तरफ भी कॉलम आएगा, यहीं पे, यहीं पे और इस तरफ इस कॉर्नर पे आएगा। नेक्स्ट यहीं पे स्टेयर का कॉर्नर और इस तरफ। तो देख सकते हैं टोटल नंबर सब कॉलम। तो 14 नंबर कॉलम आपको यहीं पे प्रोवाइड करना है इस बिल्डिंग को तैयार करने के लिए, जिसका साइज रखा गया है 10 इंच बाई 10 इंच का मोटाई यहीं पे प्रोवाइड किया गया है। तो इसका बारे में डिटेल्स आपसे शेयर करेंगे, मेजरमेंट से लेके बिल्डिंग कॉस्ट तक आपसे डिटेल्स जानकारी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो नेक्स्ट यहीं पे देखिए, देख सकते हैं यहीं पे आउटसाइड का वॉल यहीं पे ड्रा करेंगे। आउटसाइड का वॉल 10 इंच का प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। ऑल आउटसाइड वॉल यहीं पे ड्रॉ करेंगे। देख सकते हैं इस तरफ आउटसाइड का वॉल आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट इस तरफ आएगा सीट आउट, देख सकते हैं इस तरफ आपको टोटल जो आउटसाइड का वॉल था ड्रॉ हो गया। नेक्स्ट यहीं पे इनसाइड वॉल ड्रॉ करेंगे। इनसाइड का वॉल 5 इंच का प्रोवाइड किया है। नेक्स्ट यहीं पे इसका बेडरूम का पार्टीशन इस तरफ प्रोवाइड कर देंगे, इसका यहीं पे, इसके बाद यहीं पे, यहीं पे पार्टीशन आएगा।
इस तरफ किचन बनेगा। तो देख सकते हैं सारा वॉल यहीं पे ड्रॉ हो गया है। तो इसका लेआउट आप अच्छा से देख सकते हैं, इस तरफ का लेआउट आपको आएगा, देख सकते हैं। तो नेक्स्ट यहीं पे इसका डोर विंडो पोजीशन दिखा के आपको इसका जो मेजरमेंट का डिटेल्स है वो आपसे शेयर करेंगे। सो फ्रेंड्स यहीं पे देखिए फ्रंट तरफ आपको यहीं पे स्टेयर मिलेगा। स्टेयर चढ़ के आप फ्लोर लेवल पे आएंगे तो यहीं पे आपको एक सिट आउट मिल जाएगा, जिसका सिट आउट का size four feet by fourteen feet six inch. इस यहीं पे आप चेयर लगा के बैठ भी सकते हैं। तो नेक्स्ट यहीं पे इसका यहीं पे आएगा मेन डोर। मेन डोर इस तरफ क्रिएट किया, देखिए four feet by seven feet का मेन डोर और यहीं पे सामने तरफ यहीं पे एक विंडो आपको नज़र में आएगा। तो यहीं पे आप ड्राइंग हॉल पे आएंगे तो ड्राइंग हॉल का साइज यहीं पे eleven feet four inch by eleven feet five inch का यहीं पे आपको मिल जाएगा। और यहीं पे इस तरफ भी एक विंडो प्रोवाइड कर दिया ताकि अच्छा सा वेंटिलेशन हो सके। तो नेक्स्ट यहीं पे बेडरूम देख सकते हैं। तो बेडरूम का डोर इस तरफ प्रोवाइड कर दिया three feet by seven feet का और इस तरफ दो विंडो इस तरफ प्रोवाइड कर दिया, देख सकते हैं। तो अच्छा सा वेंटिलेशन कंटिन्यू होते रहेगा। तो यहीं पे बेडरूम का size ten feet by twelve feet का होने वाला है दोस्तों। तो नेक्स्ट यहीं पे देख सकते हैं आपको बड़ा सा एक डाइनिंग हॉल भी मिल जाएगा। यहीं पे डाइनिंग हॉल मिल जाएगा एक बड़ा सा, जिसका size ten feet seven inch by thirteen feet six inch. तो डाइनिंग हॉल का इस साइड में स्टेयर का प्रोवाइड स्टेयर को प्रोवाइड किया गया है। यहीं पे इस तरफ इस तरफ का इसका हाफ है। नेक्स्ट यहीं पे इस तरफ आपको सेकेंड फ्लाइट स्टार्ट हो रहा है। टोटल विड्थ सिक्स फीट है और एक एक स्टेयर का विड्थ आपको थ्री फीट करके मिलने वाला है। और यहीं पे राइजर राइजर सिक्स इंच का है और यहीं पे ट्रेड जिधर पैर रखेंगे और वो आपका टेन फीट का मिल जाएगा। तो नेक्स्ट यहीं पे देख सकते हैं यहीं पे कॉमन टॉयलेट आपको यहीं पे प्रोवाइड किया गया है। कॉमन टॉयलेट का साइज यहीं पे प्रोवाइड किया है, देख सकते हैं यहीं पे two feet six inch by seven feet का डोर यहीं पे प्रोवाइड किया और यहीं पे वेंटिलेशन इस तरफ प्रोवाइड कर दिया। तो इसका size five feet by seven feet one inch का कॉमन टॉयलेट का साइज यहीं पे प्रोवाइड किया गया है। नेक्स्ट यहीं पे बेडरूम, इस बेडरूम में three feet by seven feet का डोर प्रोवाइड कर दिया गया है और यहीं पे एक विंडो इस तरफ और एक विंडो इस तरफ। तो इस बेडरूम में अच्छा सा वेंटिलेशन होते रहेगा। तो यहीं पे ten feet by twelve feet का साइज यहीं पे आपको मिलने वाला है। और इसके साथ ही देख सकते हैं यहीं पे एक अटैच टॉयलेट यहीं पे प्रोवाइड किया गया है। तो अटैच टॉयलेट का वेंटिलेशन इस तरफ रहेगा और इसका साइज होने वाला है दोस्तों five feet by six feet, five feet by six feet का साइज यहीं पे आपको मिलने वाला है। तो नेक्स्ट यहीं पे आएगा god room. तो यहीं पे god room प्रोवाइड किया देखिए। तो इस तरफ god room का डोर यहीं पे बैठा दिया और इसका size six feet six inch by six feet seven inch. तो नेक्स्ट यहीं पे किचन होने वाला है। तो किचन का डोर इस तरफ क्रिएट कर देते हैं। किचन का door three feet by seven feet ही रखा है और इस तरफ किचन का प्लेटफॉर्म इस तरफ आएगा और यहीं पे इस किचन का किचन का विंडो इस तरफ रखा गया है। तो इसका किचन का साइज होने वाला है eight feet by ten feet. तो काफ़ी स्टैंडर्ड साइज यहीं पे मेंटेन किया गया है, देख सकते हैं दोस्तों इस तरफ इसका टॉप व्यू। तो यहीं पे फाइनल लेआउट आप देख सकते हैं, इस तरफ का फाइनल लेआउट यहीं पे आया है। नेक्स्ट बात करते हैं इसका जो फ्लोर लेवल है, यहीं पे फ्लोर लेवल दो फीट हाइट यहीं पे रखा है ग्राउंड लेवल से। तो देख सकते हैं इस तरफ इसको मार्क करते हैं। तो इसका ऊंचाई दो फीट रखा है, आपका रोड का हिसाब से आप इसको हाइट दीजिएगा, डेढ़ फीट भी दे सकते हैं, दो फीट दे सकते हैं, ढाई फीट दे, दे सकते हैं, जितना अच्छा आप समझेगा। रोड से मिनिमम दो फीट आपको रखना बेटर है, तो उससे कम मत रखिए। देख सकते हैं इस तरफ यहीं पे यहीं पे आपको आ जाएगा। तो देख सकते हैं पूरा बिल्डिंग आपको इस तो टाइप का लगेगा। तो यहीं पे कलर ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, आप इसको अच्छा सा कलर करके और भी बेहतरीन कर सकते हैं। आपका एक प्रपोजल Plan हिसाब से आपको यहीं पे प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इसका देख के आप दूसरा प्लॉट का भी Design इस तरफ का कर सकते हैं। तो देखिए अपना घर का ड्राइंग इस तरफ का आप बना सकते हैं, देख सकते हैं। तो बात करते हैं इसका जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है, तो इसका बनाने में आपको 11 लाख से 12 लाख का ज़रूरत पड़ेगा। एक्चुअल कॉस्ट डिपेंड करेगा लोकल मटेरियल्स और लेबर कॉस्टिंग के ऊपर। करता हूँ इस वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, तो पसंद है तो लाइक शेयर करने में मत भूलिए। तो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो ख़त्म करते हैं ये वीडियो को। Thank you.